नमस्कार प्रिय दर्शकों, Knowledge Conch चैनल के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम भगवान शिव द्वारा चलाए गए रहस्यमय और शक्तिशाली हथियार पिनाक के नाम से जाना जाने वाला दिव्य धनुष का पता लगाने के लिए हिंदू पौराणिक कथाओं की यात्रा पर निकल पड़े हैं। हमारे साथ जुड़े क्योंकि हम इस खगोलीय उपकरण की आकर्षक कहानी और सृजन और विनाश के ब्रह्मांडीय संतुलन में इसके महत्व को समझते हैं। The cosmic Archer. हमारी कहानी हिंदू देवताओं के तपस्वी देवता भगवान शिव से शुरू होती है, जो विध्वंसक और ब्रह्मांडीय नर्तक के रूप में अपनी भूमिकाओं के लिए पूजनीय हैं। शिव को अक्सर नृत्य के देवता नटराज के रूप में चित्रित किया जाता है। उनके बगल में उनका दिव्य धनुष पिनाक होता है। प्रतीकात्मक सार। PINAKA एक भौतिक धनुष से कहीं अधिक गहरा प्रतीकात्मक महत्व रखता है। यह ब्रह्मांड की विनाशकारी शक्तियों पर शिव की कमान और विनाश के माध्यम से परिवर्तन और नवीनीकरण लाने की उनकी क्षमता का प्रतीक है। शिव का दिव्य हथियार। पिनाक भगवान शिव के दिव्य हथियारों में से एक है। ऐसा कहा जाता है कि इसे दिव्य वास्तुकार भगवान विश्वकर्मा द्वारा तैयार किया गया था और इसे हिंदू पौराणिक कथाओं में सबसे शक्तिशाली धनुषों में से एक माना जाता है। पिनाक हिंदू देवता शिव का दिव्य धनुष है। लोकप्रिय किंवदंती के अनुसार ऐसा माना जाता है कि उन्होंने TRIPURANTAka के रूप में अपने अवतार में मयासुर के तीन शहरों, जिन्हें त्रिपुरा के नाम से जाना जाता है, को नष्ट करने के लिए इस धनुष का प्रयोग किया था। यह हथियार शिव के विशेषणों में से एक पिनाक पाणी का मूल है, जिसका शाब्दिक अर्थ है पिनाक को धारण करने वाला। अदृश्य स्ट्रिंग। जो चीज पिनाक को अलग करती है वह न केवल उसका भौतिक रूप है, बल्कि उससे जुड़ी अदृश्य डोर प्रत्यंचा भी है। सृजन, संरक्षण और विनाश का एक अटूट चक्र जो शाश्वत ब्रह्मांडीय लय का प्रतिनिधित्व करता है। कभी-कभी इसकी प्रत्यंचा को वासुकी नाग माना जाता है। विनाश और नवीनीकरण। धनुष, जिसे अक्सर बुरी शक्तियों के विनाश से जोड़ा जाता है, विनाश की परिवर्तनकारी शक्ति का भी प्रतीक है। हिंदू दर्शन में विनाश केवल एक अंत नहीं है, बल्कि नवीकरण और पुनर्जनन की प्रस्तावना है। पौराणिक आख्यानों में PINAKA. विभिन्न पौराणिक कथाओं में भगवान शिव को राक्षसों को नष्ट करने और ब्रह्मांडीय संतुलन बहाल करने के लिए पिनाक का उपयोग करते हुए दर्शाया गया है। धनुष दिव्य रंगमंच का एक अभिन्न अंग है जो हिंदू पौराणिक कथाओं की भव्य कथा में प्रकट होता है।
शिव पुराण में शिव ने गणेश के खिलाफ द्वंद्व में पिनाक को नियुक्त किया था, जिसे उनकी मां पार्वती के स्नान के दौरान पहरा देने के लिए नियुक्त किया गया था। हरिवंश पुराण में जब प्रजापति दक्ष ने देवताओं के लिए यज्ञ किया तो उनके समारोह में शिव और पिनाक धारण करने वाले नंदी के मानव अवतार ने बाधा डाली। हरि, विष्णु, आदित्यों और वसुओं के साथ उनका सामना करने के लिए खड़े थे। शिव ने हरि की छाती पर प्रहार किया, जिसने जवाबी कार्रवाई में अपने हमलावर का गला पकड़ लिया। जब उन्होंने अपने धनुष शारंग पर प्रत्यंचा चढ़ाई तो मेरु पर्वत कांप उठा। क्रोधित होकर नंदी ने पिनाक उठाया और हरि के सिर पर प्रहार किया, जिससे वह व्यक्ति मुस्कुराकर स्तब्ध हो गया और दृढ़ खड़ा रहा, जिससे यज्ञ फिर से शुरू हो सका। पद्म पुराण में शिव ने जलंधर से युद्ध करने के लिए पिनाक को नियुक्त किया था। जब यादव सेना ने अनिरुद्ध को बचाने के लिए सोनितपुरा पर आक्रमण किया तो शिव और कार्तिकेय शैव असुर बाना के शहर की रक्षा के लिए दौड़ पड़े। युद्ध में कृष्ण के शारंग और शिव के पिनाक का उपयोग एक दूसरे के खिलाफ किया गया था। संघर्ष अंततः कृष्ण द्वारा जीता गया था। रामायण में राम ने स्वयंवर के दौरान राजकुमारी सीता का हाथ जीतने के लिए पिनाक को तोड़ दिया था। पिनाक को त्रिपुरों को नष्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला हथियार धनुष माना जाता है। समसामयिक श्रद्धा आज भी पिनाक भगवान शिव के भक्तों के बीच पूजनीय बना हुआ है। इसका प्रतीकवाद पौराणिक कथाओं से परे फैला हुआ है और उन लोगों के दिलों में गूंजता है जो आध्यात्मिक समझ और परिवर्तन चाहते हैं। निष्कर्ष और आपके पास यह है, भगवान शिव के दिव्य धनुष पिनाक की कहानी एक प्रतीक जो मिथक के दायरे को पार करता है और सृजन और विनाश के गहन दर्शन में उतरता है। यह हमें याद दिलाता है कि हर अंत में एक नई शुरुआत का बीज छिपा होता है। Knowledge Conch चैनल पर हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। मिथक और ज्ञान की समृद्ध टेपेस्ट्री से अधिक ज्ञानवर्धक कहानियों के लिए बने रहें। अगली बार तक ज्ञान की खोज आपके मार्ग का मार्गदर्शन करेगी। कृपया अधिक रोचक विषयों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आप सभी को धन्यवाद।